Cricket में काफ़ी कुछ बदलता हुआ नजर आ रहा है और वो चाहे मेंस क्रिकेट हो चाहे वुमेन्स क्रिकेट, हर जगह बदलाव देखने को मिल रहा है। टी ट्वेंटी में भारत विश्व चैंपियन बना है तो एक तरफ वुमेन्स में न्यूजीलैंड ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत लिया है। तो बड़ा ही दिलचस्प मुकाबला था न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के बीच। ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी बाहर हो चुकी थी, भारत भी बाहर हो चुकी थी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में, लेकिन क्या कमाल का प्रदर्शन था, बहुत ही शानदार प्रदर्शन न्यूजीलैंड की टीम ने दिखाया है। और आ, सही मायने में जिस तरीके का परफॉर्मेंस था टीम यूनिट का, उसी का परिणाम है कि न्यूजीलैंड वुमेन्स टीम अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की एक नई टीम बनी है जो चैंपियन बनी है। ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी सेमीफाइनल में वेस्ट इंडीज ने शिकस्त दे दी थी, बाहर हो गई थी, तो और टीमों के लिए थोड़ा सा राहत थी कि ऑस्ट्रेलिया बाहर हो गई थी। और लेकिन साउथ अफ्रीका ने बड़ी मेहनत करी थी और कोई कसर नहीं छोड़ी थी। लग रहा था कि मुकाबला बड़ा होगा, लेकिन थोड़ा सा एडवांटेज न्यूजीलैंड के साथ था। वही एक कारण है कि New Zealand T twenty world cup बन चुकी है वुमेन्स टीम। तो मुकाबले की अगर हम बात करें तो जो बत्तीस रनों से न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को मुकाबला हराया है T twenty world cup final मुकाबला। न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अट्ठावन रन बनाए थे पांच विकेट खोकर के। आज सूजी बेट्स ने बत्तीस रनों की बेहतरीन पारी के लिए थी, नौ बनाए थे जॉर्जिया ने। तो वहीं पर ameliakarr जो इस टीम की कप्तान हैं, तैंतालीस रन बनाए थे। ameliakarr वो प्लेयर हैं, वर्ल्ड की बहुत ही नंबर वन प्लेयर हैं और अगर देखें तो बैटिंग से हो चाहे बल्लेबाजी बॉलिंग से हो, हर डिपार्टमेंट में ये बेहतरीन प्रदर्शन किया है। यही एक कारण है कि ameliakarr को man of the player of the series भी दी गई है और player player of the tournament भी बनाया। एक और रिकॉर्ड ameliakarr ने बनाया है कि पहली ऐसी वुमेन्स क्रिकेटर हैं जिसने फाइनल का प्लेयर ऑफ द मैच जीता हो और प्लेयर ऑफ द सीरीज भी इसी प्लेयर के नाम गई हो। तो ameliakarr ने बेहतरीन पारी खेली थी। इसके अलावा ब्रूकी ने भी अड़तीस रनों की अच्छी बल्लेबाजी की थी और जो कप्तान है इस टीम की shophiedevine, वो सिर्फ छह रन बना करके आउट हो गई थी, लेकिन बड़ी खुश थी जीतने के बाद। सैंतीस वर्षीय, सैंतीस साल की उम्र में वुमेन्स क्रिकेट आ, इस तरीके की क्रिकेट खेलती हैं, वाकई में लाजवाब है। और आ, सही मायने में जो लीडरशिप थी ना न्यूजीलैंड की, बहुत ही अच्छी थी। वही एक कारण था कि न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया है। अफ्रीका हमेशा पता नहीं क्यों चूक जाती है चोकर, आ चाहे मेंस की बात हो या फिर वुमेन्स क्रिकेट की बात हो। साउथ अफ्रीका मौके पर हमेशा चूकती रही है। आज जैसे भारत के साथ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था मेंस का, फाइनल मुकाबले में जीता हुआ मुकाबला साउथ अफ्रीका हार गई थी, सबको मालूम है। सिर्फ इकतीस रन देने लेने थे, छह विकेट हाथ में थे, तब भी वो बना नहीं पाए। और जो इकॉनमी रेट था वो भी छह के आसपास था, लेकिन फिर भी हारी थी साउथ अफ्रीका। वही हुआ यहाँ पर कि आप फाइनल तक पहुंचे, बहुत अच्छा खेले, लेकिन न्यूजीलैंड के हाथों आप फिर फाइनल मुकाबला हार गए हैं।
और 12 रनों का मैडी ग्रीन ने भी महत्वपूर्ण योगदान दिया था, छह गेंदों पर जो बनाए थे, और एक्स्ट्रा रन भी 15 खर्च किए थे साउथ अफ्रीका। ये एक और उनकी थोड़ा सा चिंता का सबब रहा है जो उनकी गलतियां हुई हैं। एक सौ अट्ठावन रन पांच विकेट खो करके बनाए थे, विकेट काफी स्लो था और एक सौ अट्ठावन रन बन जाने के बाद जो क्रिकेट पंडित थे उन्होंने कयास, उनकी घोषणा हो चुकी थी कि अब न्यूजीलैंड यहाँ पर सेफ है और T twenty world cup New Zealand बनने वाली है। और जब साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करने के लिए उतरी तो लूरा ने 33 रन बनाए थे और बीस जो थे सत्रह रन। ओपनिंग बहुत अच्छी मिली थी लेकिन स्लो थे काफ़ी। वो जो सेमीफाइनल के हीरो थी उनको वो सिर्फ नौ रन बना करके आउट हो गई फाइनल में। कैप मर जाने कैप ना तो उनको कोई विकेट मिला था मर जाने कैप को, और सिर्फ नौ रन बना करके, माफ कीजिए आठ रन बना करके वो भी पवेलियन लौट गए। क्लर्क है ऑलराउंडर, वो भी गेंदबाजी से फेल रहे थे, आठ रन, छह रन बना करके आउट हुए। चौदह रन ट्राईऑन ने जरूर बनाए और ट्राईऑन ने एक विकेट भी निकाला था। और जहां तक गेंदबाजी का सवाल है न्यूजीलैंड के लिए, आज जैसे मैंने बताया कि प्लेयर ऑफ द जो मैच का अवार्ड जो मिला था ameliakarr, बेहतरीन पारी जो खेली थी तैंतालीस रनों की, उसके साथ साथ तीन विकेटें भी निकाली थी। तीन विकेटें ameliakarr ने निकाली, रोजमेरी ने तीन विकेट, एक विकेट करसन और जोनस को भी एक विकेट मिला था, एक विकेट ब्रूकी ने निकाला था। तो ये हाल था साउथ अफ्रीका का। और हर एक न्यूजीलैंड वुमेन्स टीम का जो प्रदर्शन था प्लेयर का, उनका सब हर एक प्लेयर ने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था। और player of the series, player of the final जो प्लेयर का जो अवार्ड दिया गया सर्वश्रेष्ठ प्लेयर का, वो भी ameliakarr के नाम गया है। और ameliakarr जो वुमेन्स आईपीएल खेला जाता है इंडिया में, उसमें मुंबई इंडियंस के साथ जुड़ी हुई हैं और बड़ी रकम के साथ उनको खरीदा था। इस वक्त अगर आप देखें सबसे बेस्ट वर्ल्ड की ऑलराउंडर हैं तो ameliakarr हैं। और न्यूजीलैंड पहली बार T twenty women's T twenty world cup का खिताब जीता है। ऑस्ट्रेलिया तीन चार बार इस मुकाबले को फाइनल टाइटल जीत चुकी है और पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में वर्चस्व था ऑस्ट्रेलिया का, लेकिन यहाँ पर खत्म किया वेस्ट इंडीज ने और वेस्ट इंडीज को हराया न्यूजीलैंड ने और अफ्रीका को फाइनल में बाहर कर दिया था न्यूजीलैंड की टीम ने। तो न्यूजीलैंड टीम ने कोई वर्ल्ड कप पहली बार जीता है, वो चाहे मेंस हो और चाहे वुमेन्स का हो। ना तो आज तक न्यूजीलैंड की मेंस टीम कोई भी वर्ल्ड कप फाइनल जीत पाई है, लेकिन न्यूजीलैंड की जो वुमेन्स टीम ने उसने दिखाया है और बहुत ही शानदार मुकाबला था। और बधाई हो न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को, वुमेन्स टीम को।